Hello my dear students, so आज के इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि सीबीएसई ने जो भी पोर्शन रिड्यूस किया है, रिमूव किया है, तो अगर हम NCERT की बात करें तो NCERT में वो सभी पोर्शन जो है कौन से पेज नंबर पे है और उस पोर्शन को डिलीट करने की वजह से और क्या-क्या, अ, क्वेश्चंस भी डिलीट हुए हैं वो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं, हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है और वो चैप्टर है, अ, सॉलिड स्टेट। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं सॉलिड स्टेट से। सॉलिड स्टेट वैसे तो ये चैप्टर क्लास, अ, 11th में, इट मीन्स पिछले साल जो है ये, अ, सीबीएसई ने रिमूव कर दिया था, बट इस साल जो है फिर से इंक्लूड कर दिया है। अब हम देखेंगे कि सबसे पहले सीबीएसई ने क्या किया, क्या बताया गया है। सीबीएसई ने ये बताया है कि सॉलिड स्टेट में जो, अ, चैप्टर है उसमें इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ जो है इनको, अ, इनको रिड्यूस कर दिया गया है। Band theory, metals, uh, conductors, then semiconductors, insulator and N N P type of semiconductors को भी रिड्यूस किया गया है। और ये जो डिलीटेड पेज नंबर जो है मैंने यहाँ पर मेंशन करके दिए हुए, आप सभी को उन पेजेस पे, अ, अगर आप बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड पढ़ना चाहते हैं तो उस पेजेस पे आपको स्ट्राइक आउट करना है और साथ में ही कुछ इनटेक्स्ट क्वेश्चन है जो इन्हीं पेजेस से रिलेटेड है, इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड है, उनको भी हाईलाइट करके रख देना है। और ये जो हमारा NCERT की बैक एक्सरसाइज है उस बैक एक्सरसाइज में भी कौन-कौन से क्वेश्चंस जो है इस पोर्शन की वजह से डिलीटेड हुए हैं वो भी मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। सो स्टूडेंट, आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। बट अगर आप अगर आप, अ, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी को सभी टॉपिक्स पढ़ने चाहिए। तो चलो अब सॉलिड स्टेट के बाद में हम देखते हैं चैप्टर 2, वो है सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन चैप्टर में जो बोर्ड ने जो डिलीट पोर्शन किया है वो है एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मासेस और साथ में ही वेंट हॉफ फैक्टर। और ये दोनों जो टॉपिक्स है आपको, अ, NCERT के पेज नंबर 55 जो लास्ट पैराग्राफ है, साथ में 56 और 57 पे आपको आराम से मिल सकते हैं। और इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड कुछ इन टेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि डिलीट हो चुके हैं और ये जो दो है ये बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस है। तो आप इन सभी को अच्छे से अपने NCERT में मार्क कर लीजिए, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। चलो अब हम देखते हैं थर्ड चैप्टर। थर्ड चैप्टर जो है वो हमारा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में चलो देखते हैं अभी हम कौन-कौन से पोर्शन, अ, अ, डिलीट हुए हैं। डिलीट जो पोर्शन हुआ है वो है lead accumulator, it means storage battery वाला जो, अ, टॉपिक है वो डिलीट हो चुका है। फ्यूल सेल डिलीट हुआ है, साथ में कोरोजन, लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस, सिर्फ एलिमेंट्री आइडियाज़ जो है Dry cell, electrolytic cell and galvanic cell. So student यहाँ पर बिल्कुल भी हमें कंफ्यूज नहीं होना है। गैल्वेनिक सेल के बारे में ही हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं, तो हम स्पेसिफिकली हम यहाँ पर याद रखेंगे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस के लिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ पेज नंबर मेंशन किए, जैसे 86, 87, 88 एंड 89। इन सभी पेज नंबर का जो पोर्शन है वो क्या हो चुका है, डिलीट हुआ है। इन टेक्स्ट क्वेश्चन भी हमने बताए हैं कौन से डिलीट होते हैं, और साथ में बैक एक्सरसाइज, अ, जो अगर हम देखें तो उसमें इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं है। अब हम आते हैं चैप्टर फोर्थ की तरफ, एंड फोर्थ चैप्टर जो है वो है केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स में जो पोर्शन डिलीट हुआ है वो है concept of collision theory, elementary, uh, ideas, uh, उसका मैथमेटिकल एक, uh, इक्वेशन आता है, मैथमेटिकल ट्रीटमेंट होती है वो, साथ में, uh, activation energy and Arrhenius equation. और ये जो टॉपिक है आपको इस पेज नंबर पे इजीली मिल जाएंगे। जैसे अगर हम ये टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, अ, 111 पेज से, जो कि लास्ट पैरा से स्टार्ट हो रहा है, और इन सभी, अ, पेजेस को में वो इंक्लूड हो रहा है, तो हम ये कहेंगे कि इन सभी पेजेस को हमें स्ट्राइक आउट करना है बोर्ड एग्जाम के लिए। साथ में ये सभी जो, जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है ये सभी इंटेक्स्ट क्वेश्चन बेस्ड है इन टॉपिक्स पे, और बैक एक्सरसाइज में से ये क्वेश्चंस आपको अभी नहीं करना है। चलो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। नेक्स्ट चैप्टर में जो है वो है चैप्टर फाइव और वो है surface chemistry. Surface chemistry chapter में हम देखेंगे कौन-कौन से टॉपिक जो है वो सीबीएसई ने रिमूव किए हैं। जैसे अगर हम देखते हैं इमल्शंस, टाइप्स ऑफ इमल्शंस है उसमें, जैसे ऑयल एंड ऑयल होता है, वाटर इन ऑयल होता है। देन कैटालिसिस में होमोजीनियस क्या होता है, हेट्रोजीनियस क्या होता है, एक्टिविटी और सिलेक्टिविटी क्या होती है कैटालिस्ट की, और एक एंजाइम कैटालिस्ट। ये पूरा टॉपिक जो है सीबीएसई ने रिमूव कर दिया है। और साथ में ये जो डिलीटेड पेज नंबर जो है वो भी मैंने यहाँ मेंशन कर दिए हैं। और स्टूडेंट जैसे हमें पता है कि NCERT की बुक को ही एक स्टैंडर्ड बुक माना जाता है, तो हम उसी के पेज नंबर वाइज चलेंगे। और अगर जिन जिन बच्चों को सिर्फ बोर्ड एग्जाम में अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, बोर्ड एग्जाम का स्कोर बहुत अच्छे से करना है, तो वो सभी बच्चे ये वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आप, आपको इसकी प्रिपरेशन करने में कोई भी डिफ़िकल्टी ना हो। और साथ में देखो ये इंटेक्स्ट क्वेश्चंस है और यहाँ पर बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस भी हमने मेंशन किए हुए हैं। ओके, सो चलो अब आते हैं चैप्टर सिक्स की तरफ। और ये चैप्टर जो है general principles and isolation of elements, ये चैप्टर कम्प्लीटली डिलीटेड है। लास्ट ईयर तक इस चैप्टर का वेटेज जो था वो था हार्डली थ्री टू फोर मार्क्स, और ये चैप्टर वैसे बहुत लेंदी चैप्टर था।
और इस चैप्टर का काफ़ी कुछ पोर्शन जो है आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं। तो बहुत सारे बच्चे जो है इस चैप्टर को सिर्फ रट्टा मार के ही पढ़ते थे। तो ये जो चैप्टर जो है ये बोर्ड ने इस बार जो है इसको डिलीट कर दिया है। अब आते हैं हम चैप्टर पी ब्लॉक की तरफ। ये एक one of the lengthiest chapter माना जाता था अभी तक के, और इस चैप्टर का अभी तक वेटेज भी ज़्यादा था। तो अभी हम देखते थे इस चैप्टर में क्या-क्या पोर्शन डिलीट हुआ है। जो पोर्शन डिलीट हुआ है वो है preparation and properties of phosphine, sulphuric acid की एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस होती है, प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चर है जिसे कॉन्टैक्ट प्रोसेस भी कहा जाता है, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन जिनके स्ट्रक्चर्स ही दिए हैं, साथ में फॉस्फोरस के एलोट्रॉप जो है रेड फॉस्फोरस, वाइट फॉस्फोरस जो दिया है वो भी जो है यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। तो ये पूरा पोर्शन है जो डिलीटेड है और इन सभी के deleted page number as well as in text question and back exercise questions जो है यहाँ पर हमने मेंशन किए हैं। आप सभी बुक में इसको प्रॉपरली हाईलाइट करके रख सकते हैं। अब हम आते हैं चैप्टर एट्थ की तरफ। चैप्टर एट्थ जो है वो है हमारा D and F block elements. In D and F block elements में जो जो डिलीटेड पोर्शन स्पेसिफिकली जो एफ ब्लॉक का जो पोर्शन है उसको डिलीट किया गया है, जैसे कि केमिकल रिएक्टिविटी ऑफ लैंथेनॉइड्स है, एक्टिनॉइड्स है, और लैंथेनाइड और ऑक्टेनॉइड्स की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट है और उनका कंपैरिजन किया हुआ है। तो इन सभी की साथ में ही जैसे ही हम इस चैप्टर में ये पढ़ते हो तो एक ये भी पढ़ते हैं KMnO4 and K two C R two O seven, इनकी प्रिपरेशन एंड प्रॉपर्टीज़ भी बोर्ड ने डिलीट कर दी है। बट स्टूडेंट अगर आप देखोगे तो केमेनोफोर का मैं आपसे ये कहूँगी कि केमेनोफोर का कुछ पोर्शन हमें जो है जैसे कि उसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी है वो हमें प्रैक्टिकल्स में भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहती है। तो हम इसके केमेनोफोर की जो chemical properties related to oxidising nature ये हम प्रैक्टिकल वाले पोर्शन में भी स्टडी करते हैं। तो ये टॉपिक वैसे अगर देखा जाए तो थोड़ा सा ज़रूरी है, आप इसको पूरा स्किप मत कीजिएगा जैसे कि बोर्ड ने कहा है, बट फिर भी हमें प्रैक्टिकल के लिए इसकी ज़रूरत है। और जो जो पेजेस जो बोर्ड ने डिलीट कर दिए हैं मैं वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए। इन टेक्स्ट क्वेश्चंस जो देखिए जैसे 8.10 जो है वो बेस्ड है इस टॉपिक के ऊपर, वो हम हमें नहीं करना है प्रैक्टिस करते समय, और साथ में ही ये कुछ बैक एक्सरसाइज क्वेश्चन है ये भी हमें नहीं करना है। चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर, और नेक्स्ट चैप्टर जो है वो है chapter ten haloalkanes and haloarenes. So haloalkanes and haloarenes से यहाँ से हमारा सेकंड पार्ट जो है NCERT का स्टार्ट हो रहा है, और इट मीन्स हमारी ऑर्गेनिक chemistry स्टार्ट हो रही है। और हम ध्यान से देखेंगे ऑर्गेनिक chemistry में बोर्ड ने ज़्यादा कुछ पोर्शन डिलीट नहीं किया है। जैसे अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो यहाँ पर uses and environmental effects of डाइक्लोरोमीथेन, ट्राइक्लोरोमीथेन, टेट्राक्लोरो आइडोफॉर्म, फ्रियॉन्स और डीडीटी, इनका एक सिर्फ दो पेजेस पे दिया गया है। यही पोर्शन, यही पोर्शन सीबीएसई ने डिलीट किया है। और यहाँ पर कुछ बैक एक्सरसाइज का क्वेश्चन जो है जैसे 10.13 ये भी डिलीट किया गया है। नेक्स्ट आते हैं हम अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर्स पे। Alcohol and phenols and ethers पे तो बहुत ही छोटा सा पोर्शन जो है वो सीबीएसई ने डिलीट किया है और वो भी सिर्फ एक ही पेज का पोर्शन है जिसके इंटेक्स्ट और बैक एक्सरसाइज क्वेश्चन में कहीं पर भी इंक्लूड नहीं किया गया है। तो आप मान के चलिए कि अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर्स का हम एज्यूम कर सकते हैं कि ऐसा कोई भी टॉपिक जो है एक्सक्लूड नहीं हुआ है, बट फिर भी हम देखेंगे कि एक ही पेज पे मिथेनॉल और इथेनॉल के बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया है, वो डिलीटेड पोर्शन में इंक्लूडेड है। अब देखते हैं हम, यस, ये हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, aldehydes, ketones and carboxylic acids. इस चैप्टर में से कोई भी पोर्शन डिलीट नहीं हुआ है। ये चैप्टर जो है हम प्रैक्टिकल्स में भी परफॉर्म करते हैं, इसीलिए शायद इस चैप्टर में से कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं किया। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं हम चैप्टर 13 पे, वो जो है अमाइंस। अमाइंस चैप्टर में जो डिलीटेड पोर्शन है वो है डाइजोनियम सॉल्ट से रिलेटेड। अब देखो डाइजोनियम सॉल्ट से रिलेटेड इट मीन्स, अ, क्या होगा, चलो मैं आपको ये प्रीवियसली फिर से आती हूँ प्रीवियस वाले इस पे। चलो देखो, ये देखिए, अब जैसे डाइजोनियम सॉल्ट जो है तो इसमें preparation, chemical reaction, importance in synthetic and organic chemistry, ये पोर्शन डिलीट किया गया है। इसके deleted page number, in text question और बैक एक्सरसाइज जो है मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी है। आप सभी को इसको ध्यान से देखना है कि कौन-कौन से क्वेश्चंस की ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम आते हैं लास्ट, लास्ट चैप्टर पे। लास्ट चैप्टर जो है वो है बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर, वैसे तो ये चैप्टर 5 मार्क्स के लिए आता था लास्ट ईयर तक के। अभी हम ये जो देखेंगे, ये जो चैप्टर का डिलीटेड पोर्शन कौन सा है, डिलीटेड पोर्शन जो है वो है ओलिगोसैकेराइड्स, इट मीन्स डाइसैकेराइड्स वाला, अ, टॉपिक आ जाता है ये NCERT में से। फिर पॉलीसैकेराइड्स, स्टार्च, चलो मैं इसको, अ, प्रीवियस इस पर आती हूँ। पॉलीसैकेराइड, स्टार्च, सेल्यूलोज, ग्लाइकोजन और इम्पोर्टेंस दिया गया है, साथ में, अ, विटामिन्स के बारे में दिया है, हार्मोनल, हार्मोन्स के बारे में दिया है। तो ये सभी जो है टॉपिक, अ, सीबीएसई ने इसको एक्सक्लूड कर दिया है, हमें इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और अभी हम लास्ट चैप्टर पे आते हैं, जैसे हमें पता है कि चैप्टर 14 एंड 15 जो है, अ, यहाँ पर देखो, अ, polymers and chemistry in everyday life जो है, यहाँ पर आप थोड़ा सा करेक्शन कर सकते हैं। और वो करेक्शन ये है कि ये जो चैप्टर जो है ये चैप्टर जो है, चैप्टर 15 जो है वो है chemistry इन एवरीडे लाइफ और चैप्टर 14 जो है वो है पॉलीमर्स। सो इन दोनों चैप्टर्स को जो है सीबीएसई ने डिलीट कर दिया है, कम्प्लीटली डिलीट कर दिया है। इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आते। बट अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको इन सभी चैप्टर्स का प्रॉपरली रीड करना पड़ेगा। और स्टूडेंट, आई होप आप सभी को इस वीडियो में जितना भी मैंने एक्सप्लेन किया है वो आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा और ये सभी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। So thank you students, thank you so much for watching this video and I hope आप सभी को इस वीडियो में जो, जो भी मैंने बताया है वो सभी हेल्पफुल रहेगा। और अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप इसको सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। Thank you students and have a good day ahead.